हेलो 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 दोस्तों, एक बार फिर मैं सिद्धार्थ आप सभी का स्वागत करता हूं Car sathi में। दोस्तों बात आज हो रही है tata Nexon और रेनो की kiger, इन दोनों गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी ज़्यादा बेहतर है। इन दोनों ही गाड़ियों की कंपैरिजन आज हम करने वाले हैं और सभी तराजुओं के ऊपर तोल करके देखेंगे। हो सकता है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए, लेकिन मैं आपसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिए ताकि आप सारे ही एस्पेक्ट बिल्कुल आराम से समझ जाएँ, ताकि अंत में जो वर्डिक्ट मैं आपको देने वाला हूं कि कौन सी गाड़ी बेहतर है, तब आपके दिमाग में कोई संदेह ना हो। दोस्तों आज यहाँ पर जो है वो इन दोनों ही गाड़ियों के जो पेट्रोल टॉप एंड वेरिएंट है, जो कि ऑटोमेटिक गियर बॉक्सेस के साथ आते हैं, उनको मैं कंपेयर करने जा रहा हूं। लेकिन दोस्तों ये सारी चीज़ें हम जानेंगे ज़रूर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अगर आप इस channel पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का कर रहे हैं, channel को जल्दी से जल्दी यहाँ पर सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको ऐसे ही दो गाड़ियों के कंपैरिजन देखनी है, गाड़ियों के रिव्यूज़ देखने हैं, साथ ही साथ उनके features के बारे में जानना है, तो दोस्तों बिल्कुल सही जगह पर आप आए हुए हैं। channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इन दोनों ही गाड़ियों के कौन से वेरिएंट्स मैंने यहाँ पर चूज़ किए हुए हैं। तो आपकी रेनो की kiger जो है उसके लिए मैंने चूज़ किया है आर एक्स जेड, जो कि ड्यूल टोन में आता है आपको सी वी टी गियर बॉक्स के साथ। और यहाँ पर जो Nexon का वेरिएंट मैंने चूज़ किया हुआ है वो है XZA plus optional, और ये डार्क एडिशन वेरिएंट है और ये भी ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ आ जाता है। तो दोस्तों शुरुआत में ही मैं इन दोनों ही गाड़ियों की कीमतें जो हैं ऑन रोड वो आपको बताना चाहता हूं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर kiger जो है उसकी बेसिकली ही कीमत थोड़ी सी कम है Nexon के मुकाबले, जिसकी वजह से ऑन रोड प्राइसेस भी इसके कम दिखाई पड़ते हैं। तो जहां पर kiger जो है वो आपको ग्यारह लाख बासठ हजार रुपए तक की आएगी, वहीं पर Nexon जो है वो आपको तेरह लाख छिहत्तर हजार रुपए की आएगी। तो यहाँ पर क्लियरली प्राइस का डिफरेंस है। तो अब देखते हैं कि इन दोनों गाड़ियों के features में कौन से कौन से डिफरेंस है, क्योंकि देखिए दोस्तों <laughs> यहाँ पर ये दोनों ही गाड़ियाँ सेम क्लास की हैं, दोनों ही सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवीज हैं, लेकिन इन दोनों ही गाड़ियों में कुछ कुछ छोटे मोटे features की कमियां हैं। अब ये इतने छोटे features ना देके उन्होंने कौन सी कॉस्ट कटिंग की है ये आइंस्टाइन के चिचाई बता सकते हैं, लेकिन खैर देख तो लेना चाहिए कि कौन से features कौन से गाड़ी में ज़्यादा है और कौन से गाड़ी में कम है, और उसके हिसाब से ही हम बाद में बता पाएंगे कि कौन सी गाड़ी ज़्यादा बेहतर है। स्टार्टिंग ऑफ विथ इंजन, तो यहाँ पर kiger के अंदर छोट वहाँ पर थोड़ा छोटा इंजन आता है, इसके अंदर वन लीटर का टर्बोचार्ज इंजन आता है, और वहीं पर tata Nexon के अंदर जो है वो 1.2 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन आ जाता है, जो इनका रेवेट्रॉन इंजन उसको बोला जाता है। तो यहाँ पर kiger के अंदर जो है वो आपको नौ सौ सीसी का इंजन देखने को मिलेगा और वहीं पर आपके नेक्सॉन के अंदर ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का इंजन देखने को मिल जाएगा। अब इसका सीधा मतलब तो यही निकलता है कि दोनों ही गाड़ियों के जो पावर फिगर्स हैं उनके अंदर थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पर आने वाला है, क्योंकि नेचुरली kiger का इंजन थोड़ा सा छोटा है और नेक्सॉन का इंजन थोड़ा सा बड़ा है। तो दोस्तों यहाँ पर kiger की बात करूँ तो kiger के इंजन के जो आपके पावर फिगर्स हैं उसने मुझे इम्प्रेस ज़रूर किया है, क्योंकि एक छोटा इंजन है, थाउजेंड सीसी का इंजन है, फिर भी यहाँ पर 98.6 bhp की पावर ये इंजन आपको निकाल करके दे रहा है। वहीं पर टाटा की बात करूँ तो टाटा जो है वो आपको 118 bhp की पावर निकाल करके देता है नेक्सॉन का इंजन। यहाँ पर मैं टॉर्क फिगर्स की बात करूँ तो kiger के अंदर आपको एक सौ बावन एन एम का टॉर्क देखने को मिलेगा, जो कि आपको 2200 आरपीएम से लेकर के 4400 आरपीएम के बीच में मिल जाएगा। वहीं पर tata Nexon के अंदर आपको जो है वो 170 एन एम का टॉर्क देखने को मिलता है, जो कि आपको 1750 आरपीएम से लेकर के 4000 आरपीएम के बीच में मिल जाता है। अब ये दोनों ही गाड़ियां जो है वो थ्री सिलेंडर इंजन के साथ आती है, क्योंकि दोनों ही गाड़ियों के अंदर टर्बोचार्जर लगा हुआ है, तो फोर्थ सिलेंडर दोनों ही गाड़ियों के इंजन में नहीं आता है। दोनों ही गाड़ियां फ्रंट व्हील ड्राइव हैं। अगर यहाँ पर गियर बॉक्स की बात करूँ तो यहाँ पर kiger के अंदर आपको सीवीटी गियर बॉक्स देखने को मिलता है, जो कि एक फाइव speed यूनिट है, और वहीं पर tata Nexon के अंदर जो ऑटोमेटिक है उसको वो सिंपली ऑटोमेटिक इतना ही कहते हैं, और वो एक सिक्स speed यूनिट है। लेकिन यहाँ पर सीवीटी का फ़ायदा ये हो जाता है कि सीवीटी इज़ मोर स्मूदर और इसकी पावर डिलीवरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा लीनियर आती है, जिसकी वजह से गाड़ी आराम से क्रूज करती हुई चलती है। अनलेस एंड अनटिल आप उसको स्पोर्ट मोड में डालते हैं फिर आपको उसका गियर अप डाउन करने का थोड़ा सा कंट्रोल मिल जाता है, वरना अगर आप उसको ड्राइव मोड पे डाल करके चला देते हैं सीवीटी गाड़ी को तो आपको पता भी नहीं चलता है कि गाड़ी कब गियर चेंज कर रही है, गाड़ी का इंजन भी उतना ज़्यादा रेव नहीं करता है। वहीं पर जो नॉर्मल ऑटोमेटिक है उसके अंदर हो सकता है कि थोड़े बहुत जगहों पर आपको पता चले कि गाड़ी अब इंजन वहाँ पर गियर जो है वो चेंज कर रही है, अब आरपीएम हायर जा रहा है, इंजन का थोड़ा सा नॉइज़ आ रहा है, तो ये चीज़ें थोड़ी सी महसूस हो सकती हैं। fuel economy की बात करूँ तो जाहिर सी बात है kiger का इंजन छोटा है तो fuel economy लेकिन ज़्यादा देता है। तो यहाँ पर ए आर ए आई की तरफ से kiger के लिए जो क्लेम्ड fuel economy है वो 20 की है और नेक्सॉन के अंदर जो है वो तकरीबन 17-18 की दी गई है। दोनों ही गाड़ियों में जो है वो आपको इलेक्ट्रॉनिक स्टीयरिंग व्हील ज़रूर देखने को मिल जाएगा, इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग व्हील। और वहीं पर आपका जो स्टीयरिंग व्हील का एडजस्टमेंट है, जैसे इस सेगमेंट की सारी ही गाड़ियों में आता है, तो केवल टिल्ट एडजस्टेबल है, टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल नहीं आता है। ब्रेकिंग की बात करूं तो दोनों ही गाड़ियों में आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स और रियर में ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलते हैं। टायर साइज जो है वो दोनों ही गाड़ियों का सेम है, आर सिक्सटीन के टायर मिलते हैं, लेकिन टायर प्रोफाइल जो है उसके अंदर फर्क है। kiger के टायर थोड़े से पतले हैं, one ninety five by sixty के टायर्स आपको kiger के अंदर मिलते हैं। वहीं पर नेक्सॉन के अंदर आपको दो सौ पंद्रह बाय साठ के टायर मिलते हैं, यानी कि थोड़ा सा चौड़ा टायर है। अब बात आती है यहाँ पर गाड़ी की ओवरऑल लेंथ की, तो यहाँ पर kiger लेंथ के मामले में भी थोड़ी सी छोटी है।
3991 मिलीमीटर की जो है वो लेंथ आपको kiger के अंदर देखने को मिलेगी और नेक्सॉन के अंदर 3993 मिलीमीटर की जो है वो लेंथ देखने को मिल जाएगी। विड्थ के मामले में भी यहाँ पर kiger थोड़ी सी कम है। kiger की जो विड्थ है वो 1750 मिलीमीटर है और नेक्सॉन की जो विड्थ है वो 1811 मिलीमीटर है। मैं आपको बता दूं ये किया सेल्टॉस और Hyundai Creta से भी ज़्यादा है। हाइट के मामले में लगभग दोनों गाड़ियाँ सेम ही हाइट की है। यहाँ पर kiger के अंदर 1605 मिलीमीटर की हाइट है, नेक्सॉन के अंदर जो है वो 1606 मिलीमीटर की हाइट है। ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में भी दोनों ही गाड़ियां बिल्कुल सिमिलर है। 205 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको देखने को मिल जाता है। बात करूं अगर मैं बूट स्पेस की, तो यहाँ पर Renault Kiger जो है वो अल्टीमेट किंग है इस सेगमेंट का। जितनी बूट स्पेस आपको Renault Kiger में मिलती है उतनी बूट स्पेस आपको शायद ही किसी और गाड़ी में मिल सकती है। Renault Kiger के अंदर आपको पूरे के पूरे 405 लीटर की बूट स्पेस, बड़ी बूट स्पेस देखने को मिलती है। वहीं पर नेक्सॉन के अंदर की बूट स्पेस जो है वो महज 350 लीटर के ऊपर जो है वो सिमट करके रह जाती है। यहाँ पर व्हील बेस की बात करूँ तो 2500 मिलीमीटर का व्हील बेस आपको kiger के अंदर देखने को मिलता है। नेक्सॉन का व्हील बेस थोड़ा सा यहाँ पर छोटा है, चौदह सौ अट्ठानवे मिलीमीटर का व्हील बेस जो है वो नेक्सॉन के अंदर आता है। अब बात आती है comfort एंड convenience की, तो comfort एंड convenience के हिसाब से यहाँ पर दोनों ही गाड़ियों में पावर स्टीयरिंग, चारों विंडोज, पावर विंडोज मिल जाती हैं। ये बेसिक फीचर तो दोनों ही गाड़ियों में आते हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल वो भी दोनों गाड़ियों में आ जाता है। लेकिन kiger के अंदर जो है वो आपको एयर प्यूरीफायर भी मिल जाता है, जो कि नेक्सॉन के अंदर ऑफर नहीं किया जाता है। इसी के साथ साथ आप दोनों ही गाड़ियों की जो ट्रंक है वो रिमोटली ओपन कर सकते हैं कनेक्टेड कार फीचर्स के साथ में। लो फ्यूल वार्निंग लाइट दोनों ही गाड़ियों में मिल जाता है। एक्सेसरीज के लिए पावर सॉकेट भी दोनों गाड़ियों में मिल जाता है। ट्रंक लाइट जो है वो आपको नेक्सॉन में मिलता है, kiger के अंदर नहीं मिलता है। साथ ही साथ वैनिटी मिरर और रियर रीडिंग लैंप, ये दो फीचर भी kiger के अंदर मिलते हैं, नेक्सॉन के अंदर नहीं मिलते हैं। एक चीज जो नेक्सॉन के अंदर ज्यादा है जो kiger में नहीं मिलती है वो ये है कि फ्रंट के जो सीट बेल्ट्स हैं वो हाइट एडजस्टेबल आपको नेक्सॉन के अंदर मिल जाता है। तो शॉर्ट राइडर्स और जो लंबे कद के लोग हैं उनके लिए भी ये बड़ी सहूलियत की बात हो जाती है कि वो अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। ये चीज़ kiger के अंदर मिसिंग है। बाकी कप होल्डर्स जो है वो यहाँ पर नेक्सॉन के अंदर फ्रंट में भी मिलते हैं और रियर में भी मिलते हैं, जो कि kiger में केवल रियर में मिल जाते हैं। रियर एसी वेंट्स दोनों ही गाड़ियों में मिलते हैं। सीट लंबार सपोर्ट दोनों ही गाड़ियों में मिलता है। आ, साथ ही साथ बात करें तो मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील भी दोनों गाड़ियों में मिलता है। लेकिन क्रूज कंट्रोल यहाँ पर रेनो ने कॉस्ट कटिंग करी है। क्रूज कंट्रोल Renault Kiger के अंदर नहीं मिलता है। ये इसका टॉप एंड वेरिएंट होने के बावजूद भी नहीं मिलता है। ये एक कमी ज़रूर यहाँ पर खलती है कि रेनो ने अगर सारी चीज़ें टक्कर की दी हैं बाकी गाड़ियों के, तो अगर एक क्रूज कंट्रोल भी दे देते तो ज़्यादा बेहतर रहता। थोड़ी सी अगर कीमत बढ़ भी जाती गाड़ी की तो ज़्यादा इसमें फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि बाकी की जो इस सेगमेंट की गाड़ियां हैं वो इससे कीमत में कई ज़्यादा हैं। एक अगर हम मैग्नाइट की बात छोड़ दें तो बाकी की जो गाड़ियां हैं, ये नेक्सॉन है, आपकी Kia Sonet है, फोर्ड इको स्पोर्ट है, तो ये गाड़ियाँ जो है वो कीमत के मामले में वैसे भी ज़्यादा हैं, तो फिर भी आपको कॉस्ट का बेनिफिट मिलने वाला था। तो अगर क्रूज कंट्रोल भी डाल देते तो गाड़ी कंप्लीट लगती। दोनों ही गाड़ियों में आपको रियर में पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं और नेविगेशन सिस्टम भी दोनों ही गाड़ियों में मौजूद है। अच्छी बात यह है कि रियर सीट फोल्डिंग में कहीं भी दोनों ही कंपनियों ने कॉस्ट कटिंग नहीं की है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट जो है वो दोनों ही गाड़ियों में हो जाता है रियर सीट का। तो ये सामान अगर आपको ज़्यादा लेके जाना है तो बहुत अच्छी बात बन जाती है। स्मार्ट एक्सेस की भी दोनों गाड़ियों में मिल जाती है, यानी कि आपको बस की जो है वो पॉकेट में रखनी है और गाड़ी उसको सेंस कर लेती है और गाड़ी का लॉक खुल जाता है। इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी दोनों गाड़ियों में आता है और इसी के साथ साथ ग्लव बॉक्स कूल्ड भी दोनों गाड़ियों में आपको मिल जाते हैं। बॉटल होल्डर्स जो है वो kiger के केवल फ्रंट डोर्स में आते हैं, रियर डोर्स में नहीं आते हैं। अब अगेन जो चीज़ मैंने वीडियो की शुरुआत में बोली थी कि यहाँ पर ये छोटी सी कॉस्ट कटिंग करके क्या इसमें लॉजिक है, ये खाली आइंस्टाइन के चीचा ही बता सकते हैं। रियर जो पैसेंजर्स हैं उनको बॉटल रखने की जगह नहीं चाहिए क्या? और एक बॉटल होल्डर इंटीग्रेट करने के लिए ऐसा कौन सा बहुत बड़ा कॉस्ट आता है आपको, ये तो भगवान ही जाने। यूएसबी चार्जर, अब यहाँ पर टाटा ने कॉस्ट कटिंग करी है। kiger के अंदर यूएसबी चार्जर फ्रंट में भी मिलता है और रियर में भी मिलता है। Nexon के अंदर केवल फ्रंट में मिलता है, रियर में दिया ही नहीं है। सेंट्रल कंसोल जो आर्मरेस्ट होता है फ्रंट में, तो उसके अंदर टाटा ने क्या किया है कि स्टोरेज नहीं दिया है, लेकिन वो स्लाइडिंग वाला बनाया है, तो प्रैक्टिकलिटी वाइज उसका यूज ज़्यादा है। लेकिन अगर आप स्टोरेज के ज़्यादा दीवाने हैं तो kiger के अंदर आपको सेंट्रल आर्मरेस्ट के नीचे स्टोरेज भी मिल जाएगा। उसी के अंदर उन्होंने अपना एयर प्यूरीफायर और उसके नीचे अपने जो एसी के वेंट्स हैं उनको इंटीग्रेट कर दिया है। साथ ही साथ kiger की जो बूट है उसके अंदर आपको लगेज को बांधने के लिए हुक भी दिए गए हैं। उसके अंदर आप लगेज नेट या रोप्स भी लगा सकते हैं, जिसकी वजह से आपका लगेज हिलता डुलता नहीं है। ये चीज़ आपको Nexon के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूं तो दोनों ही गाड़ियों में आपको जो है वो डिजिटल टाइप का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एक और फीचर जहां पर अगेन टाटा ने कॉस्ट कटिंग करी है वो ये है कि ड्राइवर साइड की विंडो जो है वो वन टच अप और वन टच डाउन नहीं है, ये kiger के अंदर मिल जाता है। और बात ये हो जाती है कि ये वन टच अप और वन टच डाउन वाली जो विंडो होती है इसके अंदर बाय डिफॉल्ट ही एंटी पिंच फीचर आता है, यानी कि खिड़की के अंदर अगर किसी का हाथ आ गया, किसी की उंगली आ गई और शीशा ऊपर जा रहा है, वो अगर सेंस कर लेता है कि कुछ उसको ऑब्स्टिकल आ रहा है तो अपने आप कांच नीचे हो जाती है। तो ये चीज़ जो है वो खैर टाटा को देनी चाहिए थी, क्योंकि पैसे कुछ कम नहीं ले रहे हैं वो इस गाड़ी के। और दोनों ही गाड़ियों में जो है वो आपको तीन ड्राइविंग मोड मिल जाते हैं। खैर ये ऑटोमेटिक गाड़ियाँ होती हैं तो इनके अंदर ड्राइविंग मोड आपको मिल ही जाते हैं। यहाँ पर ड्राइव आता है, एक्सपोर्ट आता है, एक लोड आता है। कुछ गाड़ियाँ इसको थोड़ा और अलग नाम देती है, लेकिन बेसिकली यही तीन मोड जो है वो मिलते हैं। अब बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर की, गाड़ी के हेडलैम्प्स, साथ ही साथ यहाँ पर गाड़ी के रियर व्यू मिरर्स और आपके जो है वो वाइपर्स के बारे में। दोनों ही गाड़ियों में हेडलैम्प लेवलर मिल जाता है। फॉग लैम्प जो है वो आपको नेक्सॉन के अंदर देखने को मिलते हैं, लेकिन kiger के अंदर देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन ऑनेस्टली अगर देखा जाए तो जिस टाइप का उसका हेडलैम्प क्लस्टर है उसके हिसाब से उसको फॉग लैम्प की ज़रूरत भी नहीं है। दोनों ही गाड़ियों के जो रियर व्यू मिरर्स हैं वो पावर एडजस्टेबल भी हैं और फोल्डेबल भी हैं और उनके ऊपर आपको इंडिकेटर्स भी मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में आपको रेन सेंसिंग वाइपर मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ रियर में भी वाइपर मिल जाता है, रियर डिफॉगर मिल जाता है और kiger के अंदर तो रियर विंडशील्ड वॉशर भी मिल जाता है। अगेन यहाँ पर भी टाटा ने कॉस्ट कटिंग करी है और रियर में वॉशर नहीं दिया है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें दे दी हैं, तो एक वॉशर भी दे देते, क्या फ़र्क पड़ जाता। यहाँ पर अलॉय wheels दोनों ही गाड़ियों में आता है, लेकिन अगेन इनकी जो स्टेपनी आती है, जो स्पेयर व्हील आता है, वो स्टील रिम के साथ आता है। एक और चीज़ जो नेक्सॉन के अंदर ज़्यादा ऑफर की जाती है वो है सनरूफ। तो सनरूफ जो है वो नेक्सॉन के अंदर मिलता है, लेकिन kiger के अंदर नहीं मिलता है। अब वैसे देखा जाए तो प्रैक्टिकली उसका कुछ ज़्यादा हमारे देश में जो है वो यूज़ है नहीं, लेकिन कुछ लोगों को वो अच्छा लगता है, तो उनके लिहाज से ये एक एडेड एडवांटेज नेक्सॉन का ज़रूर बन सकता है। अब बात आती है safety के ऊपर। तो safety के लिहाज से मैं कहूँगा कि स्टार रेटिंग जो आया हुआ है वो ऑब्वियसली नेक्सॉन को ही ज़्यादा आया हुआ है, तो स्टार रेटिंग के लिहाज से क्लियरली नेक्सॉन विनर है। लेकिन बाकी के जो फीचर कंपनी की तरफ से दिए जाते हैं उनके अंदर कहीं भी kiger जो है वो पीछे नहीं हटी हुई है। एबीएस दोनों गाड़ियों में आएगा, ब्रेक असिस्ट दोनों गाड़ियों में आएगा, सेंट्रल लॉकिंग दोनों गाड़ियों में आएगा, पावर डोर लॉक दोनों गाड़ियों में आएगा, चाइल्ड safety लॉक दोनों गाड़ियों में आएगा। लेकिन एंटी थेफ्ट अलार्म जो है वो आपको नेक्सॉन में मिलता है, kiger में नहीं है। नंबर ऑफ एयरबैग भी kiger के अंदर ज़्यादा है, चार एयरबैग वहाँ पर मिल जाते हैं, नेक्सॉन के अंदर केवल दो मिलते हैं। kiger के अंदर फ्रंट के दो खुलते हैं और साइड के भी दो खुलते हैं। साथ ही साथ इंजन इमोबिलाइजर दोनों गाड़ियों में मिल जाएगा। क्रैश सेंसर भी आपको नेक्सॉन के अंदर मिलता है, लेकिन kiger के अंदर नहीं है। और साथ ही साथ नेक्सॉन की अगर खासियत में बताऊं तो इसका जो फ्यूल टैंक है वो सेंट्रली माउंटेड है, यानी कि गाड़ी के एकदम पिछले हिस्से में नहीं है, वो गाड़ी के थोड़े से बीच वाले हिस्से में उन्होंने माउंट किया हुआ है। इंजन चेक वार्निंग भी आपको दोनों गाड़ियों में मिल जाएंगी, लेकिन ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स का जो फीचर है वो नेक्सॉन के अंदर आपको एक फीचर ज़्यादा मिल जाएगा। हालांकि ये भी फीचर ऐसा है जो कि बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं लाता है, क्योंकि यहाँ पर आपको वो जो <laughs> हेडलैम्प चालू करने का ऑप्शन होता है, वहाँ पर स्विच होता है, वो आपके हाथ के बिल्कुल करीब होता है, बस घुमाने की देर है, हेडलैम्प चालू हो जाएंगे। और बस जहाँ पर ऑटोमेटिक हेडलैम्प है वो स्विच घुमाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो अपने आप चालू होते हैं। इतना ही इसके अंदर फ़र्क है, यानी कि बहुत बड़ा ऐसा कुछ फ़र्क है ऐसी कोई बात नहीं है। ईबीडी भी दोनों ही गाड़ियों में आता है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल ये केवल नेक्सॉन में आता है, ये kiger के अंदर नहीं मिल पाता है। इसी के साथ साथ रोल ओवर मिटिगेशन सिस्टम ये भी एक और चीज़ है जो कि नेक्सॉन के अंदर आती है, जो कि kiger के अंदर नहीं आ पाती है। फॉलो मी हेडलैम्प्स का फीचर भी आपको नेक्सॉन में मिलता है, लेकिन kiger में नहीं मिलता है।
इसी के साथ साथ बात करें, इसी के साथ साथ नेक्सॉन के अंदर आपको एंटी थेफ्ट डिवाइस भी देखने को मिल जाता है, kiger के अंदर ये ऑप्शन नहीं है। दोनों ही गाड़ियों के अंदर जो है वो speed सेंसिंग डोर लॉक का फंक्शन मिल जाता है। आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट सीट्स दोनों ही गाड़ियों में मौजूद है और प्री टेंशनर्स और फोर्स लिमिटर टाइप के सीट बेल्ट्स भी दोनों गाड़ियों में आते हैं। यहाँ पर जियो फेंस अलर्ट नाम का एक कनेक्टेड कार वाला फीचर है, वो भी नेक्सॉन के अंदर आता है, kiger में नहीं है। हिल असिस्ट भी नेक्सॉन के अंदर आता है, kiger में नहीं आता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर इंफोटेनमेंट सिस्टम की। तो इंफोटेनमेंट सिस्टम के मामले में भी ये गाड़ियाँ बहुत क्लोज चलती हैं, जहाँ पर kiger के अंदर आठ इंच का डिस्प्ले है, यहाँ पर आपके नेक्सॉन के अंदर सात इंच का डिस्प्ले है। तो यहाँ पर भी ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिलता है। लेकिन एक चीज़ है जो कि kiger के अंदर ज़्यादा है, वो ये है कि kiger के अंदर वायरलेस चार्जिंग का ऑप्शन दिया गया है, जो कि नेक्सॉन के अंदर नहीं मिलता है। बाकी एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले ये दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आने वाले aux compatibility, Bluetooth compatibility, USB compatibility, ये सारी चीज़ें भी उसी के अंदर आ जाती है। म्यूज़िक सिस्टम की बात करूँ तो यहाँ पर चार स्पीकर जो है वो रेनो आपको लगा करके देती है। इसके अंदर भी चार ट्विटर हैं और चार स्पीकर हैं और ये सिस्टम जो है वो आर्किमीज की तरफ से लगा करके आती है। वहीं पर अगर नेक्सॉन की बात करूँ तो एट स्पीकर सिस्टम मिल जाती है जो कि JBL की तरफ से आती है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के ये एक पूरा लेखा जोखा है। अगर मैं क्लियरली यहाँ पर बताने जाऊँ तो safety के मामले में कुछ फीचर्स नेक्सॉन के पास ज़रूर ज़्यादा हैं जो कि kiger ज़रूर मिस आउट कर जाती है। लेकिन जो आपको लगा था, जो मुझे लगा था कि बहुत सारे ही फीचर यहाँ पर kiger के अंदर कम होंगे, ऐसा यहाँ पर बिल्कुल नहीं है। लेकिन अगेन यहाँ पर एक दो यहाँ पर convenience के फीचर भी आपको नेक्सॉन के अंदर ज़्यादा मिल जाते हैं जो कि kiger के अंदर नहीं है। लेकिन खैर kiger के पास भी अपने खुद के पॉइंट्स हैं, जैसे कि वायरलेस चार्जिंग kiger के पास आपको मिल जाता है। एक और चीज़ जो मैं आपको बताना भूल गया कि kiger के अंदर आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी देखने को मिल जाता है, लेकिन फिर जो सनरूफ है वो kiger के अंदर मिसिंग आपको दिख सकता है। तो अगर वैसे देखा जाए, आपको अगर safety नंबर वन प्रायोरिटी है तो आपको नेक्सॉन के लिए ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि नेक्सॉन के अंदर कुछ ऐसे फीचर हैं safety के लिहाज से जो कि रोड के ऊपर बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। तो इसकी वजह से अगर safety के ऊपर आपका ज़्यादा ध्यान है तो आप नेक्सॉन ही ज़्यादा प्रेफर करें। अगर आप safety के मामले में उतना भी ज़्यादा हम कहें कि पर्टिकुलर नहीं है, उतना ज़्यादा आपकी ज़िद नहीं है, तो आप kiger के बारे में ज़रूर सोच सकते हैं। kiger के अंदर दो एयरबैग भी आपको ज़्यादा मिल जाएंगी। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। आपको कौन सी गाड़ी ज़्यादा पसंद आई है ये भी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।